हेलो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कुशल प्रशासनम का 11 से 15 श्लोक। अभी तक हम पढ़ चुके हैं आदिकवि वाल्मीकि द्वारा रचित आदिकाव्य रामायण के अयोध्या कांड से यह पाठ लिया गया है। इसमें राम अयोध्या के कल्याण के लिए और राज्य के सुचारू रूप से संचालन के लिए चिंता को अभिव्यक्त करते हैं। जब भरत उनसे मिलने आते हैं तो राम उनसे अनेक प्रश्न पूछते हैं और राज्य व्यवस्था के संचालन के सूत्र क्या है ये भी बतलाते हैं। साथ ही साथ किस तरह के अधिकारी उन्हें नियुक्त करने चाहिए, किस तरह एक सैनिक अपने कर्तव्यों का ढंग से निर्वाह करता है, ये सब भाव भी इस पाठ में उन्होंने प्रकट किए हैं। तो आओ आज हम पढ़ते हैं ग्यारहवें से पंद्रहवें श्लोक की सरल Hindi. कच्चित मुख्या महत्सु एव मध्यमेषु च मध्यमाः जघन्याश्च जघन्येषु भृत्यास्ते तात योजिताः। कच्चित मुख्याः संधि है इसमें, महत्सु एव कच्चित आशा करता हूँ, मुख्या मुख्य, महत्सु महान लोगों में, एव ही मध्यमेषु मध्यम लोगों के लिए, च और मध्यमा मध्यम श्रेणी के, जघन्याश्च यहाँ भी संधि है, जघन्या जमा च निंदनीय निंदनीय जघन्येषु निंदनियों में, भृत्यास्ते यहाँ भी संधि है, आधे स को विसर्ग, नौकर ते तुम्हारे द्वारा, तात भरत योजिता रखे गए होंगे। तो अन्य देखते हैं बेटा इसका। हे तात हे भरत, कच्चित आशा करता हूँ, महत्सु एवं मुख्या महान लोगों के लिए महान सेवकों, मध्यमेषु च मध्यमा मध्यम श्रेणी के जो के लिए मध्यम श्रेणी के सेवकों को, जघन्येषु च जघन्या और निंदनीय श्रेणी के मंत्रियों के लिए निंदनीय भृत्या सेवकों को ते तुम्हारे द्वारा योजिता लगाया होगा। तो इसमें क्या कहना चाहते हैं राम, तुमने प्रकृति और स्तर के अनुसार जो से, योग्य सेवकों की नियुक्ति की होगी, जिसे आजकल प्रोटोकॉल भी कहते हैं। जैसे अब जैसे किसी को जेड सिक्योरिटी दी जाती है, किसी को थोड़े कम सेवक लगाए जाते हैं और किसी को कम सेवक, उससे भी कम सेवक लगाए जाते हैं। ये आजकल के समय में होता है। तो ठीक उस समय में भी ऐसी ही व्यवस्था थी। जो उत्तम श्रेणी के मंत्री है तो उनको उत्तम सेवक, जो मध्यम श्रेणी के मंत्री है उसको मध्यम श्रेणी के सेवक, और जो उससे भी कम है यानी कि निंदनीय श्रेणी के, निंदनीय मतलब निंदा करने योग्य नहीं है यहाँ पर, मतलब जो उनसे भी कम श्रेणी के लोग हैं उनको, उनके लिए उनसे भी कम श्रेणी के सेवक तुमने नियुक्त किए होंगे, यानी कि स्तर और योग्यता के अनुसार तुमने नियुक्ति की होगी। अमात्यान उपधातीतान पितृ पैतामहान शुचीन श्रेष्ठान श्रेष्ठेषु कच्चित त्वं नियोजयसि कर्मसु। संधि देखो बच्चों, अमात्यान, अमात्यान मतलब मंत्रियों को, उपधातीतान यानी कि जिनकी अच्छी तरह से परीक्षा ली जा चुकी है, पितृ पैतामहान यानी कि जो दादा और परंप दादा और परदादा की परंपरा से चले आ रहे हैं वैसे सेवक, शुचि पवित्र, श्रेष्ठान श्रेष्ठेषु श्रे, श्रेष्ठेषु श्रेष्ठान जो श्रेष्ठ में भी श्रेष्ठ है, कच्चित आशा करता हूँ त्वम तुमने नियोजसी लगाया होगा कर्मसु कामों में। मतलब अब हम इसका अन्वय देखते हैं। कच्चित आशा करता हूँ त्वम तुमने उपधातीतान जिनकी अच्छी तरह से परीक्षा ले जा, ली जा चुकी है, यानी कि परीक्षित, पितृ पैतामहान जो पिता और दादा की परंपरा से चले आ रहे हैं, शुचि पवित्र, श्रेष्ठेषु श्रेष्ठान श्रेष्ठों में भी श्रेष्ठ, अमात्यान मंत्रियों को कर्मसु नियोज्यसी कामों में लगाया होगा अर्थात नियुक्त किया होगा। ये सब मंत्रियों के विशेषण है। कौन कौन से मंत्री के विशेषण? उपदातीतान, पितृ पैतामहान, शुचीन, श्रेष्ठान, ये सब मंत्री के विशेषण है। तो अस्मिन् श्लोके अमात्यान विशेषणानि कानि कानि सन्ति। इस श्लोक में अमात्यान शब्द के कौन कौन से विशेषण है? उपधातीतान, पितृ पैतामहान, शुचीन, श्रेष्ठेषु श्रेष्ठान। शोभनम। अस्मिन् श्लोके क्रियापदम किम नियोज्यसि। शोभनम। ग्यारहवां श्लोक देखो एक बार। इसमें अस्मिन् श्लोके संबोधनम किम? तात। तात मीन्स हे भरत। तो इसमें क्या होगा? तात। तो आओ अगला तेरहवां श्लोक देखते हैं। कच्चित आशा करता हूँ, कच्चित धृष्टः च शूरः च धृतिमान मतिमान शुचिः कुलीनः च अनुरक्तः च दक्षः सेनापति कृतः। कच्चित आशा करता हूँ, धृष्टः साहसी च और शूरः शूरवीर च और धृतिमान धैर्य से युक्त, मतिमान बुद्धिमान, शुचि पवित्र, कुलीन अच्छे कुल वाला, अनुरक्त स्वामी के प्रति निष्ठावान, च और दक्ष चतुर निपुण अपने काम में निपुण, सेनापति सेनापति कृतः नियुक्त किया होगा। शब्दों के अर्थ समझ में आ गए बच्चों? अन्वय देखते हैं। आशा करता हूँ, कच्चित आशा करता हूँ, धृष्टः साहसी, शूरः शूरवीर, धृतिमान, धैर्य से युक्त, मतिमान, बुद्धि से युक्त, बुद्धिमान, शुचि पवित्र, कुलीनः अच्छे कुल में उत्पन्न, अनुरक्तः च अपने स्वामी के प्रति निष्ठा का भाव रखने वाला, दक्ष अपने काम में निपुण, सेनापति कृता सेनापति नियुक्त किया होगा। तो क्या इसमें बताया राम ने कि तुम्हारे सेनापति में क्या क्या गुण होने चाहिए? वो साहसी हो, शूरवीर हो, बलशाली हो, धैर्यवान हो, पवित्र हो, कुलीन हो और अपने स्वामी के प्रति निष्ठा का भाव रखता हो और अपने कार्य में भी चतुर हो। तो ऐसा सेनापति तुमने नियुक्त किया होगा। अधीरा शब्द से विपर्ययम किम? अधीर शब्द का विपर्यय क्या है? धृतिमान। शूरश्च संधिच्छेदम कुरुत, शूर जमा च। तो आओ देखते हैं चौदहवां श्लोक। कच्चित बलस्य कच्चित बलस्य भक्तम च वेतनम च यथोचितम संप्राप्त कालम दातव्यम ददासि न विलंबसे। कच्चित आशा करता हूँ, बलस्य सैनिकों को, भक्तम भोजन, च और वेतनम च और वेतन, यथोचितम जो उचित है, जितना देने योग्य है उतना ही, संप्राप्त कालम संप्राप्त काला यस्य यथोचितम यथा जमा उचितम जो उचित है। समास भी है बच्चे यहाँ पर, उचितम अनतिक्रम्य जैसा उचित है, जो उचित है। संप्राप्त कालम संप्राप्त काल यस्य तम समय पर, दातव्यम दा धातु तव्यत प्रत्यय इसमें, तो समय पर दे, जो देने योग्य है, दातव्यम देने योग्य, ददासी देते होगे, न विलंब से उसमें विलंब नहीं करते होगे। तो श्री राम यहाँ पर क्या कहते हैं? आशा कर, कच्चित आशा करता हूँ बलस्य सैनिकों को यथोचितम जो उनको मिलना चाहिए, जो उनके लिए उचित है, दातव्यम जो देने योग्य है, भक्तम च वेतनम च भोजन और वेतन, संप्राप्त कालम ददासी समय पर देते होगे, न विलंब से विलंब नहीं करते होगे। आशा करता हूँ सैनिकों को जो उनको देने योग्य है और जो उनके लिए उचित है और जो उनको देने योग्य है, ऐसा भोजन और वेतन समय पर देते होगे, न विलंब से विलंब नहीं करते होगे। भाव ये है इसमें, फौजों की कर्तव्य निष्ठा हमेशा विजयश्री दिलाती है और इसके लिए राजा का कर्तव्य है कि वह उन, वह अपने सैनिकों के भोजन की व्यवस्था सही ढंग से करे और उन्हें समय पर वेतन दे, क्योंकि अगर वे प्रसन्न मन है तो ही वे अपने कार्य को सही ढंग से निभाएंगे। अगर वे प्रसन्न नहीं है तो उनमें आक्रोश उत्पन्न हो जाएगा और वे अपने कार्यों को ठीक ढंग से नहीं करेंगे और वो राष्ट्र के लिए हितकारी नहीं हो सकता। तो समझ आ गया बच्चों सबको? अब इसमें से एक प्रश्न पूछ लेती हूँ। यथा कालम कह कह भक्तम वेतनम च ददाति। यथा कालम कौन भोजन और वेतन देता है? भरतः। कह भरतः। तो आओ देखते हैं पंद्रवा श्लोक। कालातिक्रमणात् च एव भक्त वेतन्यो भृतः भर्तुः अपि अतिकुप्यन्ति सोनर्थः सुमहान स्मृतः। संधि देख रहे हो बेटा, सब लिख दिया है। संधि समास, काल जमा अतिक्रमणात् जमा च जमा एव, चार शब्द है इसमें। भक्त वेतन्यो जमा भृतः, भर्तु जमा अपि जमा अतिकुप्यन्ति, सह जमा अनर्थ, सुमहान जमा स्मृतः। इसमें समास भी है कालस्य अतिक्रमणात्। कालस्य अतिक्रमणात् मतलब समय के बीत जाने पर, च और एव ही, भक्त वेतन्यो भक्तम च वेतनम च तयोः, भोजन और वेतन, भृतः भरण वेतन भोगी जो वेतन लेते हैं ऐसे सेवक, भर्तुः स्वामी, अपि भी, अतिकुप्यन्ति क्रोधित हो जाते हैं, स वह, अनर्थः अनर्थ विनाश, न अर्थ अनर्थ, न अर्थ अनर्थ, सुमहान बहुत अधिक, स्मृतः कहा गया है, माना गया है। अब अन्य देखते हैं बेटे। भक्त वेतन्यो, भक्त वेतन्यो भोजन और वेतन के कालातिक्रमणात् चय समय पर न मिलने से, यानी कि समय का अतिक्रमण हो जाने से, भोजन और वेतन के समय पर न मिलने से, भृतः सेवक, भर्तु अपि अतिकुप्यन्ति स्वामी के प्रति अत्यंत क्रोधित हो जाते हैं, सह वह सुमहान अनर्थ स्मृतः बहुत बड़ा अनर्थ माना गया है। क्या कह रहे हैं राम? राम कह रहे हैं यदि भोजन और वेतन समय पर नहीं दिया जाता सेवकों को तो होता क्या है कि जो सेवक होते हैं वो स्वामी के प्रति बहुत क्रोधित हो जाते हैं और यही सब अनर्थों का कारण होता है। तो इसीलिए सभी को, सभी जितने भी सेवक हैं उनको वेतन समय पर मिलना चाहिए। तो तो आओ देखते हैं इसकी व्याकरण। ये इसकी व्याकरण है। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे इन्हीं श्लोकों का पठित अवबोधनम। आज के लिए इतना ही।